नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है इन्फोसिस। देखिए इन्फोसिस लिमिटेड के बारे में चर्चा करूँ तो इस कंपनी के ऊपर एक पॉइंट्स आपको हमेशा याद रखना होगा कि इंडिया की सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है और इन्फोसिस के ऊपर जिस तरीके से नेगेटिव न्यूज़ आने के कारण एक बिग क्रैश देखने को मिला था और तब भी मैंने आपको वीडियो बनाकर शेयर किया था और कंटिन्यूसली वीडियो बनाकर आपको शेयर किया कि इन्फोसिस में आपको इससे बढ़िया मौका दोबारा शायद नहीं मिलेगा। क्योंकि आपको मैं एक बार अगर चार्ट पैटर्न दिखा दूँ, देखिए जब भी इस इस लेवल में क्या हुआ था, यहाँ पे देखिए बिग नेगेटिव न्यूज़ आया था, कंटिन्यूसली सेल हो रहा था, उसके बाद गैप डाउन में ओपन हो गया और जब भी गैप डाउन में ओपन हो गया तो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे बड़े इंस्टीट्यूशन ने बहुत ज़्यादा माल क्वांटिटी खरीदारी की है। मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए जब भी आपको मैं हमेशा बोलता हूँ कि कोई भी अगर सपोर्ट लेवल में कुछ इस तरीके से हैमर कैंडल बनाए, कुछ सपोर्ट लेवल में इस तरीके से कुछ हैमर कैंडल क्रिएट करे, तो सोचिएगा यहाँ से एक बड़ा धमाका जर्नी देखने को मिलेगा। तो एक बड़ा सा धमाका जर्नी आपको देखने को मिलेगा। तो फाइनली इस लेवल में क्या हुआ, फाइनली इस लेवल में एक ब्रेकआउट हुआ। तो इस ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे देखिए कंटिन्यूअसली एक जर्नी बहुत दिनों तक चला और फाइनली देखिए ऊपर जाने के बाद फिर से यहाँ पे एक बार न्यूज, न्यूज मतलब न्यूज को नेगेटिव मार्केट में फैलाया और बड़े इंस्टीट्यूशन फिर से माल उठाया। तो देखिए आप कहेंगे सर इस तरीके से होता क्यों है? देखिए इस तरीके से होता नहीं, इसको मतलब किया जाता है क्योंकि बड़े इंस्टीट्यूशन को माल खरीदना है तो कभी भी वो हाई लेवल में खरीदारी नहीं करेंगे। वो हमेशा शेयर को पहले करेक्शन कराएगा एक नेगेटिव न्यूज़ फैलाकर और उसके बाद उस जगह पे वो क्वांटिटी ऐड करेंगे। आप ध्यान से देखना, जब भी नीचे आया उस टाइम वॉल्यूम देखिए, इस वॉल्यूम आपको क्या लग रहा होगा पब्लिक ने किया? बिल्कुल नहीं, ये सारे के सारे इंस्टीट्यूशन का खेल है। इंस्टीट्यूशन तब भी माल बाय करते हैं जब कंपनी को डिस्काउंट में मिलता है। देखिए आज मार्केट में शेयर कहाँ पे है? टॉप लेवल में है, एकदम टॉप में है और कंपनी इतने दिनों तक टाइम बिताने के बाद कंपनी फाइनली टारगेट अचीव किया। कोई छोटा मोटा टारगेट नहीं दिया, कंपनी करीबन टारगेट दिया 31% के आसपास, और वो भी कितना, 268 डेज में। 268 डेज का मतलब क्या होता है, एटलीस्ट आप बोल सकते हैं 9 मंथ। देखिए एक साल में भी, एक साल में भी अगर प्रॉफिट मिलता तो भी बढ़िया चीज़ होता। तो इन्फोसिस के ऊपर जिस तरीके से आ, मतलब मोमेंटम जर्नी देखने को मिले तो मेरे हिसाब से तो बेस्ट मोमेंटम जर्नी है। अभी मैं इंतजार कर रहा हूँ एक बड़ा सा धमाका के लिए। वो धमाका क्या होगा, यहाँ पे एक बिग जैसे क्या बना, एक बिग जैसे कप बन चुके हैं। अभी मैं चाहूँ, चाहूँ मतलब मैं नहीं चाहूँगा, <laughs> मेरे चाहने, चाहने से कुछ नहीं होगा, तो यहाँ पे मैं जरूर इंतजार करूँगा। यहाँ पे छोटा सा अगर कोई हैंडल पैटर्न क्रिएट करे तो cup with handle pattern complete होगा और उसके बाद अगर ब्रेकआउट करे तो एक बड़ा जर्नी फिर से मैं लेने के लिए तैयार हूँ। तो आप इस कंपनी के ऊपर क्या राय रखते हैं जरूर मुझे कमेंट्स करना, क्योंकि यहाँ पे देखिए प्रीवियस जो इसका लाइफ टाइम हाई है उसी के नीचे एंट्री बनने जा रहा है, तो इसका पॉसिबिलिटी हायर होने का चांसेस रहेगा।
तो मैं इन्फोसिस के ऊपर बुलिश हूँ क्योंकि इस कंपनी के ऊपर इस बार जो क्वार्टरली रिजल्ट किया वो भी देखिए धमाका जैसा, कंपनी अच्छा खासा रिजल्ट को यहाँ पे, अ, पब्लिश तो किया। हाँ, मानता हूँ कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस को कंपनी बीट नहीं कर पाया, क्योंकि पिछले क्वार्टर में 6200 करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ था, पिछले सालों में 6500 करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ था। इस बार वो प्रॉफिट मार्जिन 6100 करोड़ के आसपास देखने को मिला। तो यहाँ पे कहने का मतलब है कंपनी का जो प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ है, नेट प्रॉफिटेबिलिटी का जो ग्रोथ है वो कुछ इस तरीके से देखने को मिला। अभी भी थोड़ा सा प्रेशराइज है, फिर भी कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा रिजल्ट देखने को मिले, क्योंकि ईयर ऑफ ईयर बेसिस में कंपनी के ऊपर लगातार प्रॉफिट का ग्रोथ बढ़ते चले जा रहा है। तो इसीलिए मुझे लग रहा है म्यूचुअल फंड ने भी इस कंपनी के ऊपर छोटे मोटे क्वांटिटी शेयर सेल किया, फिर से बाइंग भी कर रहा है, सेलिंग भी कर रहा है। इस तरीके से हल मतलब हलचल चलते रहते हैं कंपनीज के ऊपर। आपका क्या ओपिनियन है मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है LIC, life insurance corporation. देखिए इसके ऊपर मैंने आपको ये बताया था कि मेरा जो टारगेट है वो 916 रुपीज़ के लेवल में है। 916 रुपीज़ का लेवल कौन सा है ध्यान से देखना। ये कंपनी के लाइफ टाइम जो हाई था, जहाँ से ओपनिंग हुआ था, आईपीओ आने के बाद जो ओपनिंग हुआ था वो लेवल था 916 रुपीज़, और 916 रुपीज़ फाइनली वो टारगेट को अचीव किया। क्यों? क्योंकि देखिए जब भी कुछ अच्छा कंपनी कुछ इस तरीके से करेक्शन हो उसके बाद रिवर्सल करना कोशिश शुरू करे तो सोचना वो कंपनी फिर से रिवर्सल करके वो टारगेट को अचीव करेगा, तो मतलब वही लेवल तक वो पहुंचेगा। तो पहले मैंने यहाँ पे एक, अ, सो कप विथ हैंडल पैटर्न्स बना था और मैंने यहाँ पे ब्रेकआउट होने के बाद एंट्री लिया और यहाँ पे टारगेट अचीव हुआ, तो मुझे 17% के आसपास टारगेट मिला। और फिर से मैंने ये भी बताया कि मैं कुछ क्वांटिटी को कंटिन्यू करूँगा इस लेवल तक, क्योंकि जो यू पैटर्न बन रहा है वो उस लेवल तक जरूर जाएगा। फाइनली क्या हुआ, वही लेवल को देखिए टच किया। और जब भी कुछ लेवल्स में, कुछ स्ट्रांगली रेजिस्टेंस लेवल में, रेजिस्टेंस कम सप्लाई जोन में आ, कोई भी इस तरीके से शूटिंग स्टार जैसे कैंडल क्रिएट करे तो सोचना वहाँ से करेक्शन होने का भी चांसेस आपको देखने को मिल सकता है। बाकी अभी होगा क्या, किस तरीके से इसको रिएक्ट करेगा, किस तरीके से इसको आ, देखने को मिलेगा, वो तो फ्यूचर में आपको दिखेगा। तो मैं LIC के ऊपर ऑब्वियसली बुलिश हूँ, ऐसे नहीं कि LIC के ऊपर मेरा इन्वेस्टमेंट नहीं है। हाँ, छोटा मोटा इन्वेस्टमेंट किया क्योंकि पीएसयू कंपनी है, क्योंकि इस तरीके से कंपनी के ऊपर मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लूँगा। और हाँ, एक चीज़ को मैं बता दूँ कि LIC के ऊपर आपको अगर इन्वेस्टर दिखे तो प्रमोटर के बाद एफ एस डी एस नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि प्रमोटर ने 96% होल्डिंग करके रखे हैं, जो सेबी के रूल्स के हिसाब से ठीक नहीं है, क्योंकि 75% के ऊपर होल्डिंग नहीं होना चाहिए। इस बात को आपको याद रखना होगा कि 75% के ऊपर होल्डिंग नहीं होना चाहिए। तो कंपनी के प्रमोटर ने क्या किया, प्रमोटर तो ज़्यादा होल्डिंग करके रखे, तो आज नहीं तो कल वो माल बेचेंगे। जब भी वो माल को सेल ऑफ करेगा तब भी वो एफ एस और डी एस उस माल को ऐड करेगा। तो इस बात को आपको याद रखना है। तो जब भी इंस्टीट्यूशन खरीदारी करेंगे तो शेयर में एक मैसिव मोमेंटम जर्नी देखने को मिलेगा।
तो LIC के ऊपर बाकी पॉइंट्स तो ठीक ठाक है। अभी देखना है कंपनी का रिजल्ट कब आने वाला है। देखिए रिजल्ट का डेट अनाउंसमेंट हो चुके हैं, फाइनली 28 ऑफ फरवरी कंपनी का रिजल्ट आने वाला है। तो टाइम अभी बहुत बाकी है मुझे लग रहा है। तो अभी उसके अंदर क्या होता है तो मैं इसके ऊपर फिर से कुछ बड़ा एंट्री जरूर लूँगा। अगर यहाँ पे इतना बड़ा कप बनने के बाद यहाँ पे अगर एक शोल्डर पैटर्न क्रिएट करे और कुछ टाइम बिताने के बाद फिर से ब्रेकआउट करे तो मैं फिर से एक बड़ा एंट्री लेने के लिए तैयार रहूँगा। बाकी आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है सुजलॉन एनर्जी लिमिटेड। देखिए इस कंपनी को तो चार चाँद लग गए, क्योंकि जो कंपनी 1-2 रुपया में चल रहा था आज वो कंपनी 45 रुपीज़ तक हाई की है। तो मतलब सोचिए जो लोग 1-2 रुपया में होल्ड बाई करके रखे थे तो उसको 40 गुना उसका फंड हो चुके थे, 40 गुना। तो सुनने में कुछ कितना आसान लगता है कि हाँ 40 गुना शायद मैं इन्वेस्ट करके रख देता तो मेरा फंड तो 40 गुना हो जाता, और वो भी 3 सालों के अंदर अंदर। किंतु कोविड के टाइम में, कोविड के टाइम में ही कंपनी का प्राइस 1 रुपीज़ के आसपास था। तो तीन सालों के, 3 से 4 सालों के अंदर अंदर कंपनी ने 40 गुना रिटर्न दे दिया। तो इसको देखने में अच्छा लगता है, सुनने में अच्छा लगता है, मगर कंपनी का बिजनेस में कितना अच्छा है वो देख लीजिए। मुझे इस कंपनी के ऊपर सबसे जो, जो पॉइंट्स मुझे सबसे वीकनेस लगा, मुझे जो डर लग रहा है जिस, जिस बातों में, वो है इस कंपनी का पी रेशियो। कंपनी का 3 साल में एवरेज पी रेशियो कितना है 114, और कंपनी सॉरी 5 साल में एवरेज पी रेशियो कितना है 114, और कंपनी के पी रेशियो कितना चल रहा है 150 के ऊपर। तो इसका मतलब कंपनी एक ओवर ब्रॉड जोन में जा चुके हैं। ओवर ब्रॉड जोन मतलब लोग हाई वैल्यूएशन के ऊपर जा चुके हैं, तो वैल्यूएशन हाई होगा तो कंपनी के ऊपर तो कभी ना कभी करेक्शन दिखेगा। तो बाकी देखिए कंपनी का आरओसी तो है मगर आरओई देखने को नहीं मिलेगा। कंपनी का इनकम तो है, डेप्थ भी कम है, कंपनी के ऊपर क्वार्टरली जो रिजल्ट है वो भी देखेंगे, सेल्स लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। एक्सपेंस को कंट्रोल करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट जो पहले नेगेटिव में हुआ करता था आज वो पॉजिटिव में है। लास्ट ईयर में कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ धीरे धीरे करके एक रेंज के हिसाब से है। फिर भी मैं रेंज नहीं कहूँगा क्योंकि बीच में 320 करोड़ हो गया था और कंपनी का फिर से 100 करोड़ हो गया। अभी 320 करोड़ क्यों हुआ था? कंपनी का आधा इनकम आया था। आधा इनकम मतलब कंपनी को एक्स्ट्रा आधा इनकम आया। कहाँ से आया? कंपनी बिजनेस को कुछ, कुछ बिजनेस के प्रोडक्ट को कोनो कंपनी बेचा था तो उसके कारण कंपनी के एक्स्ट्रा पैसा आया था। तो देखिए आप कहेंगे सर क्या इस कंपनी के ऊपर सही में ये बेस्ट टाइम है इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्ट करने का? देखिए मैं एक चीज़ बता दूं, इंडिया के नंबर 1, अ, विंड प्रोजेक्ट एनर्जी के ऊपर काम करते हैं सुजलॉन एनर्जी, क्योंकि विंड एनर्जी में जितने सारे इंडिया में कंपनी है उनमें से सबसे ज़्यादा पुराना कंपनी है सुजलॉन एनर्जी। उसके साथ साथ सबसे ज़्यादा, अ, म, मतलब पावर जनरेट करते हैं सुजलॉन एनर्जी, वो भी विंड प्रोजेक्ट के माध्यम से। ध्यान रखिए इस चीज़ को, विंड प्रोजेक्ट के माध्यम से। तो देखिए government solar project, wind project, इस तरीके से प्रोजेक्ट के ऊपर ध्यान दिया है और इसके ऊपर पुश भी कर रहे हैं। बहुत सारे पीएलआई स्कीम भी लेके आए हैं और गवर्नमेंट इस तरीके से पुश करेंगे तो आगे बढ़ने का ज़्यादा से ज़्यादा दम रखे, दम देखने को मिलेगा। और शायद मुझे लग रहा है इसी कारण की वजह से इंस्टीट्यूशन इसके ऊपर हावी हो रहा है, इंस्टीट्यूशन इसके ऊपर बाइंग कर रहा है। जैसे एफआईएस के पास टेन परसेंट, डीएस के पास नाइन परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिलेगा और पब्लिक के पास सिक्सटी फाइव परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिलेगा। तो कहने का मतलब है अच्छा खासा होल्डिंग तो है। अभी देखिए म्यूचुअल फंड ने क्या किया वो देख लीजिए, कंटिन्यूसली इस कंपनी के ऊपर सेलेक्ट किया। हम लोगों को लग रहा है कि कंपनी म्यूचुअल फंड ने इस कंपनी के ऊपर बाय करा है, मगर हो रहा है कुछ उल्टा, कंटिन्यूसली एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला। अभी इस कंपनी के ऊपर मैं टेक्निकली अगर चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करता हूँ, सुजलॉन एनर्जी के ऊपर देखिए एक शानदार तरीके से पैटर्न क्रिएट हुआ था। क्या बना, एक शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना और उसके बाद ब्रेकआउट होने के बाद देखिए शानदार तरीके से यहाँ पे टारगेट को अचीव किया, एक अलग लेवल का टारगेट को यहाँ पे अचीव किया। तो बेस्ट तरीके से टारगेट को यहाँ पे अचीव किया और वो भी कितने दिनों में, करीबन करीबन 78 डेज में 87% का रिटर्न। तो लोग को देखकर हैरान हो जाएंगे कि हर दिन में वन परसेंट से भी ज़्यादा कंपनी रिटर्न देना किया। तो यही होता है खासियत, कोई अच्छे कंपनी में सही टाइम में अगर सही ढंग में कोई कंपनी आपको दिखे कि हाँ फंडामेंटल फाइनेंशियल स्ट्रांग हो रहा है और इंस्टीट्यूशन बाई कर रहा है, तो उसमें आपको एक टारगेट अचीव होता देखने को मिलेगा। बाकी इस कंपनी के ऊपर आप क्या डिसीजन ले रहा है जरूर मुझे कमेंट्स करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है सिनक्लियर्स होटल्स लिमिटेड। देखिए सिनक्लियर होटल्स लिमिटेड के ऊपर एक अपडेट है, वो है BONUS का। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी कंपनी एक के बदले एक शेयर BONUS के हिसाब से देने वाला है। तो इस कंपनी के ऊपर स्टडी करना, उसके बाद काम करना। ये सारे वीडियोस एज एजुकेशन पर्पस में है, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ, तो इसलिए मैं आपको कोई भी टिप्स एंड ट्रिक्स नहीं दे पाऊंगा। मेरा काम है सारी चीज़ों को आपके साथ एजुकेशन पर्पस में शेयर करना, आपका काम है उसके ऊपर वेरीफाई करके आपका जो एडवाइज़र है उसके साथ बातचीत करके काम करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।